आपका इतियास देखे तो लगता है कि सौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौचौ को देख लेने के बाद इस डबल ढोलकी की हिपोक्रेसी सब के सामने बुरे तरीके से एक्सपोज हो चुकी है कि ये जानते बूजते भी हर तरहां का गलत काम कर देगा बशरते कीमत सही मिल जानी चाहिए रोकड़ा सही सही लग जाना चाहिए और अगर जनता ने आवाज अपने इंस्टाग्राम पर एक माफी नामा चिपका कर मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि एक ऐसी ही गुटका कमपनी ने अलू अर्जुन का दरवाजा भी खटकटाया था और सालाना आठ से दस करोड रुपए भी आउफर किये थे कि आप हमारे गुटका ब्रैंड क को प्रमोट कर दीजिए जिस ओफर को अलू अर्जुन ने बिना जादा कुछ सोचे समझे सिरे से ठुकरा दिया था कि अभी अभी ये खबर भी आ गई है कि केजी अफ टू के सूपर स्टार यश के पास भी यही ओफर लेकर एक और गुटका कमपनी पहुँची थी कि खान खान अजे देवगन भी तो करते हैं उन्हें उनके मन मुताबिक माल पानी भी मिल जाता है तो आप भी हां कर दीजिए और सालाना आपके घर भी पैसों से लदा हुआ बैग पहुचा दिया जाएगा आप बस कीमत बोल दीजिए आप जितना बोलोगे हम लोग देने को तैयार ही तो बैठे है आप बस एक बार हां बोल दीजिए लेकिन साउथ के सूपरस्टार और केजी अफटू के लीड हीरो यश ने इस करोणों की डील को सिरे से खारिज कर दिया और इस पान मसाला ब्रैंड को उल्टे हाथ वापिस भेज दिया बताइए कितना मुश्किल था ये डिसीजन जो पुश्पा के अलू अरजुन ने लिया जो केजी अफटू के यश ने ले लिया बस अपने फैंस और अपने देश की लोगों की भलाई के बारे में ही तो सोचा था जहां उसी के उलट ये तीनों महारती 30-30 सालों से इंडस्ट्री में हैं जनता के पैस आईयों के मुँ में ठेलने का काम कर रहे हैं जहर समान प्रोडक्ट्स को बड़ी उच्च लेवल की बेशर्मी के साथ इंडॉर्स कर रहे हैं बहराल इस पूरे मुद्धे पर आप क्या सोचते हैं आप अपनी राय मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिलकुल भी न भूले अगर आप अभी तक हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए नहीं हैं जुड़ करके हमारी आवाज और बुलंद करें मैं मिलता हूँ आप सभी से बहुत ही जल्द अगली वीडियो में और एक नए अपडेट के साथ